नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चनल एटू बीटू इस्टडी पर दोस्तों आज की वीडियो में हम आई टियाई इलेक्टिसियन थियोरी की सेकेंडर की क्लास लेकर आए हैं जो की प्रिवेस येर पेपर से लेटेड है दोस्तों आप स बार-बार पुछे भी जा रहे हैं दोस्तों अगर आप ये वीडियो पूरी देख लेते हैं तो आपको आई टियाई सेकेंडर की एक्जाम में नेश्ची सफलता मिलेगी तो दोस्तों शुरू करते हैं सिधे हमारा आज का ये वीडियो हमारा आज का पहला प्रस्ण है यहाँ आपको फिगर दिया हुआ है यहाँ पर आपको बताना है डीसी जनेरेटर का नाम क्या है तो डीसी जनेरेटर का जो नाम है वो है डिफरेंशियल लांग संट कमपाउंड जनेरेटर आपसन नमबर ए जो है इसका राइट एंसर हो जाएगा जनेरेटर में प्रेरित एमेफ की दिशा ग्याद करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है डीसी जनेरेटर में प्रेरित एमेफ की दिशा ग्याद करने के लिए फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम यूज होता है आपसन नमबर डी इसका राइट एंसर हो जाएग next है winding प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है तो armature winding के प्रतिरोध को मापने के लिए kelvin bridge का जुज होता है option number 10 का right answer हो जाएगा अबर अगला प्रश्ण है यदि coil pinch pole pinch से कम है तो winding का नाम क्या होगा दोस्तों अगर coil pinch pole pinch से कम होता है तो उसे 60 cardate winding कहा जाता है आपसर नमबर D इसका right answer हो जाएगा अगर यहाँ पर coil pitch, pole pitch से अधिक है तो winding का नाम क्या होगा तो वहाँ पर यह लंबी cardate winding हो जाएगा Next है DC motor में current की दिशा किस नियम से निधाईत होती है तो DC motor में current की दिशा ग्याद करने के लिए flaming के दाहिने हाथ का नियम यूज आता है, काम में आता है तो आपसर नमबर D इसका right answer हो जाएगा Next है साट और open circuit के लिए और mature winding का परिच्छड करने के लिए इस उपकरण का उपयोग किया जाता है तो साट circuit टेस्ट या फिर open circuit टेस्ट के परिच्छड करने के लिए बाहरी growler का यूज होता है आपसर नमबर जो C है इसका right answer हो जाएगा Next है कौन सी कुचालक समगरी steady B के कुचालक की है तो fiber glass जो है ये steady B के कुचालक पतात के अंदर का दाता है Next है थ्री कला prayer motor में किस गती को तुल्यकालिक गती कहा जाता है तो थ्री फेज induction motor में चुमकी छेत्र की गती को घुमाते हुए जो गती होती है उसे तुल्यकालिक गती कहा जाता है या फिर synchronous speed भी से कहा जाता है तो आपसर नमबर C इसका right answer हो जाएगा पूर लोड पर 10 HP तीन कला prayer motor चलाने के लिए फ्यूज दर क्या है तो 10 HP तीन कला prayer motor को चलाने के लिए जो फ्यूज दर यानि फ्यूज रोड रेटिंग होगी वो पचीस एमपियर होगी आपसर नमबर C इसका right answer हो जाएगा Next है छे पोल स्टेटर मोटर की विद्यूट डिगरी क्या होगी तो 6 पोल स्टेटर मोटर की विद्यूट डिगरी ग्याद करने के लिए फार्मूला है विद्यूट डिगरी is equal to पोल इंटू 180 बस तो पोल की संख्या में अगर आप 180 से मल्टिप्लाई कर देंगे तो आपकी विद्यूट डिगरी जो होती है और निकल जाएगी तो यहाँ पे चलिए हम आप करते हैं यहाँ पे पोल दिया हुआ है 6 और यहाँ पे विद्यूट डिगरी दिया है 180 तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा 1080 डिगरी जो कि आपस नमबर 6 इसका राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्चन है त्री कला 36 स्लाट बारक क्वाइल चार पोल इस्टेटर वाइडिंग के लिए स्लाट के संदर में कला विस्थापन की गणना करें तो यहाँ पर तीन कला 36 स्लाट बारक क्वाइल चार पोल इस्टेटर वाइडिंग के लिए सेम यही प्रस्ण आपको पैच्छा में देखने को मिल जाएगा इसका जो राइट अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 6 स्लाट आपस नमबर C नेक्स्ट है एसी सिंगल फेज मोटर का प्रकार क्या है तो एसी सिंगल फेज जो इसमें दिया हुआ है फिगर इसका जो प्रकार है वो हो जाएगा कैपेश्टर स्टार्ट, कैपेश्टर रन आपस नमबर D का राइट अंसर हो जाएगा हमार नेक्स्ट क्वेस्टन है Wound Rotor के साथ कौन सी एकल कला मोटर फीट है तो Wound Rotor के साथ पति कर्शर मोटर जो होती है वो एकल कला मोटर होती है जो फीट माई जाती है वो आपसन नंबर जो A है इसका राइड एंसर हो जाएगा Next question है Prayer Motor का कार्षिधान थान्त क्या है तो prayer motor जो होता है वो लेंज के नियम को फालो करता है तो आपसर नमबर जो A है इसका right answer हो जाएगा Next question है सौरवभावमिक motor का अनुप्रयोग क्या कौन सा है तो सौरवभावमिक motor जो है वो भोजन mixer यानि की जो mixer आप घरों में यूज करते हैं उसे सौरवभावमिक motor का जाता है तो आपसर नमबर B जो है इसका food mixer ये इसका right answer हो जाएगा Next है अल्टरनेटर को कैसे rated किया जाता है आल्टरनेटर को KVA में rated किया जाता है तो आपसर नमबर A जो है इसका right answer हो जाएगा Next question है घूडर छेत्र प्रकार आल्टरनेटर का उपयोग करने का क्या फायदा है तो दोस्तों जो घूडरन छेत्र प्रकार का अल्टरनेट होता है उसका यूज करने से दो स्लिप रिंगों की आसकता होती है चाहे फेजों की संख्या कितनी भी हो यानि कि आपसर नमबर जो D है ये इसका right answer हो जाएगा हमारा अगला प्रस्ण है तो जो इसमें यक्स को डिनोट किया हुआ है इस भाग का नाम पुछा हुआ है तो दोस्तों ये जो है ये collect the deliver direct current जो output में current को collect करता है यानि संख्याइद करता है तो आपसर नमबर जो D है इसका right answer हो जाएगा हमारा अगला प्रस्ण है जो inverter और converter दोनों के रूप में कारे करता है उसे क्या करते है तो जो inverter और converter दोनों के रूप में कारे करता है उसे तूल ये काली converter करते है यानि आपसर नमबर D का right answer हो जाएगा next है motor generator set का lab क्या है तो motor generator जो होता है उसका जो set होता है उसका lab ये होता है कि DC output voltage को आसाने से नियंतित किया सकता है control किया सकता है अपसर नमबर D का right answer हो जाएगा next है amplifier का नाम क्या है तो amplifier जो इसमें figure में दिया हुआ है इसका नाम है class B push pull amplifier जो कि आप आपसर नमबर D में देख सकते हैं ये इसका right answer हो जाएगा next question है next question है एक निस्क्रिय घटक कौन सा है ये आपको चार आपसर दिया हुआ है diet, diode, transistor, संधारित, इसमें आपको बताना है जो संधारित्र है, capacitor, ये निस्क्रिय घटक की सेड़ी में आता है आपसर नमबर D का right answer हो जाएगा next है कौन सा अच्छा और योगिक पदार्थ cadmium sulfide को इंगित करता है दोस्तों आप सभी जानते है cadmium sulfide को इंगित करने के लिए R का यूज़ करते है next है control panel wiring में wiring accessory का नाम क्या है ये जो figure में दिया हुआ है ये dean rail के नाम से जाता है तो आपसर नमबर A जो है इसका right answer हो जाएगा next है control panel wiring में प्रयोक्त गौड का नाम क्या है यानि कि जो wiring control panel में यूज़ करता है इस उपकरड़ का क्या नाम है तो दोस्तों इसे grommet के नाम से जाता है आपसर नमबर 3 आप देख रहे हैं इसे grommet के नाम से जाता है grommet grommet और कहीं कहीं आपको यहाप पे chromet भी देखने को मिल जाएगा वारा पसना है final board assembly में किस उपकरड़ से बचा जाता है तो final board assembly में आप sensor की मदद से बच सकते हैं तो आपसर नमबर A इसका right answer हो जाएगा next है electric drive क्या है तो electric drive जो है वो motor को नियंतित करने के लिए एक विद्धूत उपकरड़ होता है आपसर नमबर 6 इसका right answer हो जाएगा next है DC drive में BOP का पुड़रूप क्या है तो BOP जो होता है इसका full farm जो होता है वो होता है basic operational panel आपसर नमबर B में आप देख सकते हैं ये इसका right answer हो जाएगा हमारा अगला प्रशन है operation के mode के अनुसार की इस drive को वर्गिक कित किया गया है तो operation के mode के अनुसार निरंतर duty drive यानि कान्टी निरंस duty drive को वर्गिक कित किया गया है आपसर नमबर D इसका right answer हो जाएगा अगला प्रशन है यदि ISI के अनुसार घोसित बोल्टेज 240 बोल्ट है तो नियूंतम अनुमत एकल चरल करसील बोल्टेज क्या होगा तो ISI के अनुसार घोसित बोल्टेज अगर 240 बोल्ट है तो नियूंतम अनुमत एकल चरल जो करसील बोल्टेज होगा वो 228 बोल्ट होगा आपसर नमबर B जो है ये इसका right answer हो जाएगा अला प्रशन है किस सब्द से यतातपर है कि किसी पदार्थ का द्रब्यमान इलेक्ट्रो लाइट से एक कुलाम विद्धु धारा मुक्त होता है तो आपसर नमबर D जो है विद्धु रसानिक तुल्यांग जो होता है इससे यतातपर होता है कि किसी पदार्थ का द्रब्यमान जो है इरेक्ट्रोलाइट से एक कूलाम विद्धुधरा मुक्त होता है तो अपसर नम्बर डी जो है इसका राइट अंसर हो जाएगा अवरागता प्रस्न है संचिप्त नाम UPS का पूररूप क्या होता है दोस्तों UPS जो होता है इसका फूर्ट पावर सप्लाई यानि कि स्ट्राइब और डी अदो होता है आपसर नम्बर 6 पर और श्रोत कौन सा है दोस्तों हवा पानी भाप और डीयर इसमें दिया हुआ है दोस्तो पानी भाप और डियल जो है ये उर्जा का प्रारंप्रिक स्रूथ में आजाएगा लेकिन अगर बात करें हावा की तो ये जो है गैर प्रारंप्रिक उर्जा का स्रूथ है तो आप 보시면 number A इसका right answer हो जाएगा अगला प्रश्ण है उर्जा का प्राक्रतिक स्रोथ कौं सा है यह बहुत आसान क्वेस्चन है दोस्तों आप जानते हैं इसको आई इनीयमों के अनुसार मध्यम वोल्टेज घैलू इंट्रालेशन में किनी दो चालकों के बीच अनसुलेशन प्रतिरोध केतना होता है तो दोस्तों अगर आई नियमों के अनुसार माने तो दो चालकों के बीच जो इंसुलेशन प्रतिरों होता है वो एक मेगा ओम से अधिक होता है तो आपसन नमबर बी में आप देख सकते हैं यह इसका राइट अंसर हो जाएगा अगरा पसन है लाइन इनसुलेटर का नाम कै है आपको फिगर देया हुआ है इसमें आपको बताना है कि यह किस टाइप का इनसुलेटर है तो यह जो है यह निलंबन प्रकार का इनसुलेटर है यह यानी suspended type इनसुलीटर अपसन नमबर डी इसका राइट अंसर हो जाएगा next है winding wire gap को बहुत पास रखने और pin insulator में बहुत टाइट होने का क्या करणर है तो sparking से बचने के लिए इसका tight की रखा जाता है अपसर नंबर A इसका राइट अंसर हो जाएगा वरा अगला प्रस्ण है circuit breaker की टूटने की छमता का मुल्याकन कैसे कियाता है तो circuit breaker के टूटने का यानि अगर MCB यादे की बात करें तो इसकी जो टूटने के रेटिंग होती है उसो milli volt ampere में मापा जाता है तो आपसर नंबर C जो है MBA इसका राइट अंसर हो जाएगा वरा अगला प्रस्ण है circuit breaker का नाम क्या है इस जो फेगर दिया हुआ है दोस्तो ये air blast circuit breaker है आपसर नंबर B इसका राइट अंसर हो जाएगा वरा अगला प्रस्ण है किसी गती परक वस्तु के विरुद घर्षड बल की दिशा क्या होती है दोस्तो किसी गती परक यानि गती में अगर कोई वस्तु है तो उसके जो घर्षड होगा दिशा किस गदिशा में बल लगाएगा दोस्तो वस्तु के हमेशा सामने उसका जो बल लगेगा जब वस्तु गती के दिशाम होगी तो आपसा नंबर B जो है इसका राइट अंसर हो जाएगा गर्षर बल पर कौन सा निर्भर करता है गर्षर बल लगने के लिए आपको किसी सर्फेस यानि की सता की अवसकता होगी तभी आप गर्षर बल को लगा सकते हैं यानि अगर आप चलते हैं तो आपका घर्षणबल होता है वो पृत्वी पर लगाता है जिसे आप आगे बढ़ पाते हैं तो जोस्तों घर्षणबल को लगाने के लिए आपको किसी सर्फेस यानि संपर्क की आप सकता होती है तो दोस्तों स्पैले स्फीड प्रडाली होती है इसमें उठी तेल के साथ प्रदान की जाती है सिनेहन प्रडाली का हायत है इसे है तो आपसे नंबर जो सी है इसका राइट एंसर हो जाएगा आगला प्रस्न है 0.24 के घरशड गुडांग के साथ 0.24 वहीं आगे देख लें तो आवस्ट्रक बल का मान आपसे पूछा हुआ है आवस्ट्रक बल के मान पूछा हुआ है और यहाँ पे आपको यानि भार यहाँ पे दे रिया हुआ है और वो है 20 kg तो हम इसे डिट कर लेते हैं तो हमारा फ्रॉड़ा होता है f is equal to m यानि घर्ण गुडांक into w यानि की भार तो m का आपका 0.24 दिया हुआ है यहापको multiply करना है 20 से तो आपका जो answer आजाएगा यहापे आप solve कर लेंगे इसे तो आपका 24 दूना 48 हो जाएगा यानि की 4.1 पे केजी में आ जाएगा तो आप तेख सकते हैं आपसर नंबर A जो है इसका right answer हो जाएगा उमीद हैं को कि आपको यह समझ जा गया होगा उस बिंदू का नाम क्या है जिस पर सरीर के सभी भाग केंदित होते हैं गया थे तो गुत्वा कर्षर का जो केंद होता है वो मुख्य केंद होता है जिस पर सरीर का सभी भाग केंदित होता है तो आपसर नंबर जो D है B यह इसका right answer हो जाएगा हमारा अगला प्रस्ण है निम्न में से कौन सा जयामती आकरती का गुत्वा कर्षर केंद इसकी आधार से हिस्तित इसकी उचाई 1 by 3 है तो आप 3 भूज को जानते हैं इसका जो एंगल होता है 1 by 3 होता है तो आपसर नंबर जो C इसका है right answer हो जाएगा अगला प्रस्ण है चक्र का सबसे बड़ा चाप को क्या कहाता है तो अगर एक वृत की बात कर लें तो वृत में जो सबसे बड़ा चाप होता है उसे ब्यास कहते हैं दोस्तों जो आपसर नंबर आप देख रहे हैं B इसका right answer हो जाएगा हमना अगला प्रस्ण है उस सेक्टर के चाप की लंबाई क्या है जिसकी 35 cm है और अभी प्रेत कोड जो है 30 degree है तो इसका जो आपसर नंबर A है ये इसका right answer हो जाएगा समय का हमारे दोस्तों इसलिए हम इसे चाल उने करा पा रहे है हमरा अगला प्रस्ण है 1 by A power M का मान क्या है दोस्तों आप जानते हैं कि अगर कोई संख्या 1 by A power M के रूप में लिखा हुआ है तो इसे आप A power M के रूप में भी लिख सकते हैं या फिर अगर आपको कोई भी दिया हुआ है माइनस के रूप में अगर B दिया हुआ है या फिर कोई अच्छर ही दिया हुआ है तो आप इसे 1 by करके लिख सकते हैं तो उसी बकार दोस्तों आपसर नंबर जो इसमें B है ये इसका राइट एंसर हो जाएगा वनागरा प्रस्न है A प्लस B का होलिश्कार माइनस A माइनस B का होलिश्कार किसके बराबर होगा दोस्तों आप a plus b का holy square और a minus b का holy square इसका दुनों का फार्मूला आप जानते ही होंगे आप फार्मूलों को सिधे खोल कर रख लेंगे तो आपका जो answer होगा वो आजाएगा जो आपका answer आएगा दोस्तों वो हो जाएगा 4ab आपसा number 6 का right answer हो जाएगा हमारा अगला प्रशन है a plus b का holy square माइस 36 बराबर 36 a minus b का holy square is equal to 24 तो a, b का मान क्या होगा दोस्तों आप सभी जानते हैं कि a plus b का holy square होगा बराबर a minus b का holy square इसका आपको बराबर करना होगा तो यह दोस्तों बराबर कभी होगा जब आप इसमें last में 4ab एड कर दें 4ab एड कर देंगे तो यह दोनों बराबर हो जाएगा तो जब बराबर हो जाएगा तो हम इसमें आपको मान रख लेते हैं तो यहाँ पे A plus B का होड़ी स्क्वार मान दिया हुआ है 36 और बराबर कर लेंगे A माइस B का होरी सुकार दिया हुआ है 24 और दूस्तों प्लस में 4 A B लिख लेते हैं इसके बाद दूस्तों को क्या करना है कि 24 को इधर लेकर आएंगे तो फिर A B बराबर हो जाएगा 24 और 36 में से 24 घटाएंगे तो आपका आजाएगा जब आप A B का मान निकालेंगे दूस्तों तो आपको 4 से जब बाराबर को आप डिवाइड करेंगे तो आपका जो एंसर होगा वो आजाएगा 3 जो कि आप आपसन नंबर C आपका राइट एंसर हो जाएगा हमना आगला प्रस्न है तो किसी वस्तु के आयाम में परिवाइटन और मुल आयाम में अनुपाद को वीकृत्धि कायाता है अपसन नंबर 20 का राइट एंसर होजाएगा हमना आगला प्रस्न है उचितम प्रतिबल से कारेकारी प्रतिबल का अनुपाद का कालाता है दोस्तो बहुत important प्रस्ण है और पाइच्छा में ये आने के पूरे चांस देज़ा तो उच्छतम प्रतिबल से कारेकारी प्रतिबल का जो अनुपात होता है वो सुरच्छा गुडांग कर लाता है अपसर नमबर C अब देख रहे हैं ये इसका guidance हो जाएगा उस्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है उस्मा उपचार जो होती है वो सलचना और गुड़ो को बदलने के लिए एक heating और cooling प्रक्रिया कर लाती है अपसर नमबर A इसका guidance हो जाएगा उस्मा उपचार के विभिन चरड क्या है दोस्तो उस्मा उपचार के लिए heating, soaking और quetching जो होता है यह मुख्य प्रक्रिया होती है अपसर नमबर C जो है यह इसका राइट answer हो जाएगा अगर प्रसन है लाब क्या है तो लाब जो दोस्तो होगा आपको अगर लाब अगर आपको दस रुपे में करते हैं और उसे बार रुपे में सेल करते हैं तो आपका यह 10 ओ रुपे में पो क्रेव मोल हो जाएगा और 12 रुपे में आप वेज रहे है याणि आपको आप जो लाब होगा निकल जाएगा यानि कि लाब दो रुपे आपको आब का आजाएगा तो दस्तों आप जानते हैं ये फार्मूला कि चक्रित्री ब्याज में फार्मूला होता है A is equal to B कोश्टक में 1 plus R by 100 होता है और इसके power N होता है दस्तों आप फार्मूला जानते भी होंगे तो इसमें जो year पुछा हुआ है यानि साल पुछा हुआ है तथा उस पर मिलने वाला ब्याज 500 है दोस्तों अगर आप किसी बैंक में या फिर कहीं भी 5,000 रुपे जमा कर रहे हैं और उस पर जो मिलने वाला ब्याज है वो 500 है और आप इतना जमा कर रहे हैं तो मिलने वाला जो मिस सधन होगा मिस सधन कितना होगा तो दोस्तों अगर आप इतना आपको जमा करने वाली राची है और इतना आपका ब्याज है दोनों को आप आपको आड़ कर देंगे तो आपका मिश दधन प्राप्त हो जाएगा तो मिश दधन यानि की 5000 और 500 यानि की 500 आपका राइट एंसर हो जाएगा हमारा अगला प्रश्ण है पुष्टिका का नाम क्या है जिसमें विभिन दरों का संकेत दिया जाता है तो जो मुले सुची होती है इसमें विभिन दरों का संकेत दिया हुआता है तो आपसर नमबर डीस का राइट अंसर हो जाएगा तो आपसा नमबर सीज का राइट अंसर हो जाएगा दस्तो यह था हमाराज का आखरी परस्न तो चैनल पे हमारे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें हम आपको ऐसी वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे जो कि आपको आइडियाई सेकेंडर के एक्जाम में 100% सफलता दिलाएगी दोस्तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ से रवस्त कर दें जिसे आपके साथ उनका भी भला हो सके तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए थैंक यू